Hello guys, very good morning. स्वागत है आप सभी का गेम चेंजर्स में, आपके अपने चैनल में। एंड I am sure पसंद आ रहे हैं आप लोगों को मेरे टेक्निकल एनालिसिस। आप कनेक्टेड हैं कंटिन्यूसली मेरे साथ मेरे Telegram channel as well as YouTube पे। Thank you so much for your support. So आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूं आप लोगों के साथ में, या फिर एनालिसिस करने वाले हैं हम लोग आने वाले नेक्स्ट वीक के Nifty as well as bank Nifty के प्रिडिक्शंस पे, मार्केट किस तरह का बिहेव कर सकता है इस पूरे मार्च में, एंड बुल्स हावी रह सकते हैं या बियर्स हावी रह सकते हैं, ये पूरा डिस्कस करेंगे। इसके बाद technically as well as fundamentally भी, और कंक्लूजन भी है कि uh, क्या स्थिति आगे रह सकती है। फ्राइडे का ब्रेकडाउन तो आपको देखा ही होगा आपने, जबरदस्त था, ऑलरेडी प्रिडिक्टेड था पहले से मेरे से। मीन लॉजिकली और इलॉजिकली दोनों तरह से लग रहा था कि डेफिनेटली मार्केट इतना डाउन जा, जाना चाहिए। एंड अपने premium game changers premium group में आ, मैंने इस पे मैसेज भी किया था, एज वेल एज इसका हमने पूरा फायदा भी उठाया और मौके को पूरा बनाया भी। ये ट्वेंटी फोर फरवरी को आ, आ, मैंने मैसेज किया था मार्केट ओपन होने से पहले ही कि एक्सपेक्टेड है कि नेक्स्ट थ्री डेज में पाँच सौ points up to Nifty as well as two thousand points in bank Nifty में गिरावट देखी जा सकती है। एंड सेम डे हमने एनएसई का ब्रेकडाउन भी फेस किया था, जिस वजह से ट्रेडिंग का सारा गेम चेंज हो गया था। सो नेक्स्ट डे अपॉर्चुनिटी मिली पूरी तरह से, ऑलमोस्ट सेम यही लेवल के पास आके रुका 500 पॉइंट्स Nifty में as well as bank Nifty में हमने दो सौ पॉइंट्स का ब्रेकडाउन देखा, एंजॉय किया पूरी तरह से इस चीज को हमने एंजॉय किया, बहुत अच्छा प्रॉफिट हमने बनाया। बट रात गई बात गई, अब आगे क्या होगा मार्च का एक्सपेक्टेशन मैं लेके आया हूं आप लोगों के साथ में। इंडिया ने रिसेंटली ग्रोथ शो की है जीडीपी में पॉइंट जीरो फोर परसेंट की दिसंबर क्वार्टर में। एंड टेक्निकली पिछली क्वार्टर में हम रिसेशन में जा रहे थे, अभी रिसेशन से बाहर आ गए हैं। एंड हम उन कंट्रीज की लिस्ट में आ गए हैं जिनमें वाई ओ वाई ग्रोथ जो पीरियड है उसका पॉजिटिव दिखाया है जीडीपी का। China, Taiwan, Vietnam and India positive year to year growth देखने के लिए मिली है। एंड रिवर्स किया है हमने टेक्निकल रिसेशन से आगे आके। एंड आगे क्या हो सकता है फंडामेंटली जाए तो वैक्सीन रोल आउट, वैक्सीन की सक्सेस काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करेगी आने वाले टाइम में। एंड कोविड के जो स्ट्रेन्स हैं, बाकी जो भी पेंडेमिक से रिलेटेड है, ये चीज़ डेफिनेटली इम्पैक्ट कर सकती है। But it's really unexpected movement, मतलब अनएक्सपेक्टेड काउंट्स जीडीपी में देखने के लिए मिले हैं और uh, मतलब इंस्टेंटली हम रिसेशन वाली जो कंडीशन थी उससे बाहर आ गए हैं। और अब चलते हैं मेरे फैक्टर पे, मतलब जहाँ पे मैं ज़्यादा स्ट्रांग हूँ, जहाँ पे मैं थोड़ा ज़्यादा कॉन्फिडेंट रहता हूँ। अब बात करते हैं हम टेक्निकल एनालिसिस की। सो, अभी थोड़ा चलते हैं डेटा की तरफ। अगर एफ आई आई और डी आई आई की एक्टिविटीज़ देखें तो एफ I I overall पूरे फरवरी में बाइंग जोन में रहा है। अगर आप इसको डिडक्ट करके निकालेंगे तो ओवरऑल बाइंग जोन में रहा है। हालांकि डी I I ने थोड़ा सेल ऑफ किया है, लेकिन इतना नहीं, एवरेज रहा है। एंड अगर आप डी I I की एक्टिविटीज देखेंगे, ओवरऑल मंथली में डी I I ने सेल ऑफ किया है, लेकिन अभी डी I I ने फ्राइडे को अच्छी बाइंग देखने के लिए मिली है 1500 करोड़ की। हालांकि एफ I I का डेटा 26 का यहाँ अभी अवेलेबल नहीं है। बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल रहती हैं आस्था पे, मतलब एक ही जगह आप सारी चीज़ें यहाँ देख सकते हैं। बेहतरीन प्लेटफॉर्म है ट्रेडिंग के लिए एज वेल एज सारे चीज़ों के एनालिसिस के लिए। 28, 26 का डेटा अगर लेके चले तो 8000 समथिंग सेल ऑफ देखने के लिए मिला है। एंड बाकी अच्छी चीज़ें हमारे पास फंडामेंटली ये आ रही हैं कि जीडीपी ग्रोथ अच्छा है, बाउंस बैक देखने के लिए मिल सकता है। एंड अभी अगर चार्ट की तरफ चला जाए तो Nifty का Nifty को 50 एसएमए का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला हुआ है and multiple times pull back same level से देखने के लिए मिले हैं। पॉसिबिलिटीज है कि शार्प पुल बैक अगेन देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए रिव्यू कर लेते हैं एक बार। अगर मैं आपको वन डे की फ्रेम की तरफ लेके जाऊं सो सेम फॉलो अप हमको मिला हुआ है कंटिन्यूअसली 50 एसएमए का। हम ब्रेकडाउन के बाद ऑलवेज पुल बैक करते आ रहे हैं 50 एसएमए के पास से, मल्टीपल टाइम्स आप देख सकते हैं। अभी रिसेंटली भी जो ब्रेकडाउन आया था 13,596 के पास से, सेम 50 के सपोर्ट के पास से हमने पुल बैक किया था एंड सेम कंडीशन अभी फिर से यहाँ अप्लाई होती हुई दिखाई दे रही है। सेम लेवल के पास से प्रेजेंटली पुल बैक किया है हमने। हालांकि कैंडल बड़ी है, ज्यादा बेयरिशनेस देखने के लिए मिल रही है, लेकिन अगर हल्का सा भी हमको गैप अप मिलता है Nifty में और SGX Nifty almost 100 plus points close हुआ है, पाँच छह सौ उनतीस, छह सौ तीस के लेवल के पास क्लोज हुआ है, तो डेफिनेटली ये माना जा सकता है मंडे अच्छा मूवमेंट देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर हम क्विकली 14,700 का लेवल रीगेन कर लेते हैं, डेफिनेटली एक अच्छे मोमेंटम की पॉसिबिलिटीज रहेंगी, क्योंकि 30 मिनट्स के फ्रेम में ऑलमोस्ट एमएसीडी मुझे ड्रेन होता हुआ दिखाई दिया है बियर्स की साइड से, तो एक अच्छी फ्रेश बाइंग देखी जा सकती है। लेकिन इंपॉर्टेंट रखता है 14,700 हम मेंटेन करें। शार्प प्राइस एक्शंस इसी लेवल के पास से ऑलवेज देखने के लिए मिले हैं, जो कि पुश कर सकते हैं 15,200 तक के लेवल के लिए। लेकिन मैं पूरी तरह से बुल्स भी नहीं हूं दोस्तों, मेरे पास कुछ डेटा पॉइंट्स ऐसे भी हैं कि अगर मार्केट ब्रेकडाउन दिया तो गिरावट जो है और भी ज्यादा इंटेंसिफाई हो सकती है और भी ज्यादा अच्छी गिरावट आपको देखने के लिए मिल सकती है। 4 आवर्स के फ्रेम पे अगर आप रिव्यू करेंगे तो एक बड़ी चिंताजनक विषय यह है कि हमने 50 एसएमए के नीचे एक बड़ी कैंडल के साथ में क्लोज डाउन दिया है एंड एक बड़ी अच्छी इंटरनल कैंडल्स हमने बनाई है। तो अगर इस कैंडल्स के नीचे हम आते हैं चौदह हजार चार सौ, चौदह हजार चार सौ पचास के नीचे अगर हम कंटिन्यूअसली ट्रेड करते हैं, बहुत ही भयावह स्थिति बुल्स के लिए हो सकती है।
और सिमिलर लेवल के पास हम अटके हुए हैं, शार्प ब्रेकडाउन इसी लेवल के पास से देखने के लिए मिल सकते हैं। हालांकि एक गैप है, अगर गैप फिल का अटेम्प्ट किया तो मैं ऑलमोस्ट श्योर हूं गैप फिल के बाद पुल बैक नहीं होगा, कंटिन्यूएशन बियरिशनेस में आपको देखने के लिए मिलेगी। तो सेम बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा हमारे पास 14,440 450 का। अगर ब्रेकडाउन हुआ मैं आराम से सेल साइड जाऊंगा और बड़े आराम से 14,000 के लेवल्स एक्सपेक्टेड हैं। लेकिन कहानी अभी यही कह रही है, अगर वनडे के फ्रेम को फॉलो अप किया जाए, ऑलवेज जितने ज्यादा फ्रेम्स आपके बड़े होंगे उतना अच्छा आपको डिसीजन लेने के लिए मिलेगा। 50 SMA के पास से पुल बैक की संभावना है। अगर गैप अप होते हैं डेफिनेटली बुलिश कंटिन्यूएशन देखा जाएगा। 14,450 अगर नीचे आ जाते हैं शार्पली 13,800 14,000 के लेवल्स वेट करते हुए आपको दिखाई देंगे। एंड uh, अगर आप गेम चेंजर्स के साथ कनेक्टेड हैं, गेम चेंजर्स की एक्यूरेसी, गेम चेंजर्स के ऑप्शन ट्रेड्स आपने देखे ही होंगे और देखा होगा किस तरह से गेम चेंजर्स हर एक तरह के ऑप्शंस में आ, मतलब गेम चेंज कर देता है, चाहे वो इंडेक्स का हो या स्टॉक का हो। तो इसी तरह की एनालिसिस सीखने के लिए और मतलब हाईली एक्यूरेटेड अपनी एंट्रीज बनाने के लिए ज्वाइन कर सकते हैं आप life changing course game changers के साथ में ऑप्शन का, क्योंकि मार्जिन बहुत कम होता जा रहा है इंट्राडे में। ऑप्शन ही एक अच्छी चीज बचने वाली है इंट्राडे में रिटेलर्स के लिए, जहां से वो अच्छा गेन कर सकते हैं, लेकिन अगर वो करेक्टली एंट्री करते हैं तब, अदरवाइज ऑप्शंस आपके लिए डुअल एज है, नुकसान ज्यादा देगा प्रॉफिट कम। तो अपनी एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए आज ही ज्वाइन कीजिए इस कोर्स को, पूरी एश्योरेंस के साथ में ऑप्शंस को आप ट्रेड कर पाएंगे एक प्रो की तरह से। कांटेक्ट कर सकते हैं आप दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे एंड क्विकली ज्वाइन कर सकते हैं। सीटें हर बैच के लिए थोड़ी सी लिमिटेड रहती हैं ताकि लाइव सेशन के टाइम पे ज्यादा नॉइस क्रिएट ना हो। सो आप रिजर्व कर सकते हैं क्विकली अपनी सीट्स को। पॉसिबिलिटीज है कि with in five to six days में हम इसको बिगिन करेंगे। सो एक्सपेक्टेड टारगेट्स मुझे क्या लग रहे हैं Nifty के, अगर 15,100 का मेजर रेसिस्टेंस हमें देखने के लिए मिला है, अगर ब्रीच कर जाते हैं टारगेट्स बहुत अच्छे हैं, 15,600, 15,800 और एक मतलब मेंटली जिसको बोला जा सकता है टारगेट 16,000 मार्क देखने के लिए मिल सकता है। इमीडिएट सपोर्ट जो हमको चाहिए होगा ऊपर जाने के लिए, मींस बुल्स को कंट्रोल करने के लिए, तो इमीडिएट सपोर्ट जो है हमारा 14,700 के पास है। हमें मिनिमम इतना लेवल चाहिए ही होगा बुल्स को अगर रीगेन करना है तो, अदरवाइज इसके नीचे रहेंगे, अनसर्टेनिटी अनसर्टेनिटीज बनी रहेंगी एंड बियर्स गेम में वापस आ सकते हैं। अदरवाइज चौदह हजार सात सौ इमीडिएट सपोर्ट के बाद फर्स्ट हॉल्ट पंद्रह हजार सौ है, पंद्रह हजार सौ टिके रहे बहुत आराम से 16,000 मार्क्स देखने के लिए मिल सकता है। और बैंक्स आउट परफॉर्म कर सकते हैं पूरी तरह से इस मार्च में, ऐसा आने वाली न्यूज़ेस से मुझे इकोनॉमिकल न्यूज़ेस से ऐसा अंदाजा लगाया जा सकता है। सो तैयार रहिए एक थ्रिलिंग मार्च के लिए। हालांकि लिक्विडिटी थोड़ी सी कम, वॉल्यूम कम देखने के लिए मिल सकता है, तो पहला वीक अच्छा रहेगा कि सावधानी पूर्वक वॉच किया जाए और आ, मतलब ज्यादा अग्रेसिवली ट्रेड ना किया जाए। देखा जाए कि कितना डिफेक्ट आ, मतलब डिफरेंस आ रहा है, इफेक्ट पड़ रहा है मार्जिन पॉलिसी का 50% होने जा रहा है। बाकी शेयर करता रहूंगा आप लोगों के साथ में। जीसी ट्रेड्स टाइप करके आप ज्वाइन कर सकते हैं मुझे मेरे telegram channel पे। And thank you so much for watching. I wish कि आपका मार्च बेहतरीन जाए और आपको जबरदस्त वेल्थ देके जाए। Thank you so much.